Hello my dear students, तो इस वीडियो में हम कंटिन्यू करने वाले हैं एक्सरसाइज 3B। I hope आपने चैनल को subscribe किया होगा एंड वीडियो को लाइक भी किया होगा। प्लीज़ रिक्वेस्ट है subscribe करो, राइट। सो फर्स्ट क्वेश्चन से शुरू करते हैं। यहाँ पे आइडेंटिफाई करना है ग्रेटर Rational number जो क्वेश्चन गिवन है। सो, मैं आपको दो मेथड बता रही हूँ। पहला क्वेश्चन लिख के बता रही हूँ, जैसे कि यहाँ पे लिखा है question number first, exercise 3B, right. First question है यहाँ पे जिसका A part minus four by five and minus two by three. पहला मेथड है आप क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो। अब क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो जैसे माइनस फोर माइनस फोर में थ्री का मल्टीप्लाई करोगे तो माइनस ट्वेल्व हो जाएगा, हमें माइनस ट्वेल्व बाई फाइव मिल जाएगा, ठीक है। इसी तरीके से फाइव का मल्टीप्लाई माइनस टू में लिखो करोगे तो माइनस टेन बाई थ्री हो जाएगा। मैंने अभी सिर्फ और सिर्फ मल्टीप्लाई किया। अब देखो यहाँ पे कौन सा बड़ा है, ट्वेल्व आ रहा है, इसका मतलब है हम बताएंगे minus four by five is bigger, ठीक है। ये तो सिर्फ आइडेंटिफाई करना है, राइट। यहाँ पे हमें सिर्फ बताना है कि कौन सा बिगर है, हमें मेथड नहीं बताना है। तो क्रॉस मल्टीप्लाई कर लिया। नेक्स्ट मेथड, ये पहला वाला क्वेश्चन था। अब दूसरे वाले क्वेश्चन में मैं दूसरा वाला मेथड बता रही हूँ। जैसे वन बाई फाइव है, one by five and two by seven है, ठीक है। दोनों का एलसीएम ले लो, दोनों का एलसीएम लोगे, फाइव और सेवन का एलसीएम थर्टी फाइव होता है, ठीक है। अब थर्टी फाइव लाने के लिए हमें पहले वन बाई फाइव में किसका मल्टीप्लाई करोगे, नीचे फाइव फाइव सेवन जो होता है, फाइव सेवन जो तो ऊपर भी सेवन का करोगे तो सेवन वन जो seven, seven by thirty five हो गया। एंड दूसरे वाले का क्या हो जाएगा, थर्टी फाइव लाने के लिए सेवन में किसका मल्टीप्लाई करोगे, नीचे फाइव का तो ऊपर भी फाइव का, टेन। अब देखो कौन सा बिगर है, इसका मतलब है ये वाला two by seven is bigger, तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, टू बाई सेवन is bigger. अब मैंने आपको दोनों मेथड बता दिया है, अब आपका जो मन आए उसके हिसाब से कर लो। अब पहले कर लेते हैं, मैं पहले वाले मेथड से कर रही हूँ। इलेवन फोर जो क्या होता है फोर्टी फोर, नाइन टू से एटीन। सो देखो four by nine is bigger, ठीक है। Five eleven into eleven minus fifty five by five आ जाएगा, five into thirty five minus thirteen minus sixty five. So हमेशा ध्यान रखो जितना छोटा नंबर माइनस में होता है उतना ही बड़ा कंसिडर किया जाता है। सो यहाँ पे minus fifty five is bigger than minus sixty five, right. Three three ज़ा नाइन, सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन, तो यहाँ पे फोर्टी नाइन मतलब ये seven by three is bigger. Five nine ज़ा forty five minus forty five, six nine six five ज़ा थर्टी, माइनस फोर्टी फाइव और माइनस थर्टी में कौन बिगर होगा, minus thirty is bigger, right. समझ में आया, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू में अब देखो वही सेम चीज इसमें भी हमें करना है। अब इसमें साइन के साथ करना है, उसमें आइडेंटिफाई करना था। सो क्या करेंगे, वही वाला मेरे साथ साथ करते चलो, यहाँ पे सिंबल का यूज करना है। देखो एटीन टू ज़ा थर्टी सिक्स माइनस थर्टी सिक्स दिमाग में रखो, नाइन थ्री ज़ा twenty seven minus twenty seven, minus thirty six बड़ा है या minus twenty seven, minus twenty seven बड़ा है, राइट। तो यहाँ पे हम ए का करेंगे, इस तरफ एलिगेटर का माउथ रहेगा, बी टेन थ्री ज़ा थर्टी, फोर्टीन फाइव से कितना होता है सेवेंटी। सो यहाँ पे क्या हो जाएगा, इस तरीके का हो जाएगा। सी फिफ्टी सिक्स इंटू थ्री और eighteen eight into twenty one so अब इसमें आपको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। एट वन जा एट एट टू जा सिक्सटीन होता है। तो वन सिक्सटी एट इसका आएगा और three into six three six जा एटीन थ्री फाइव जा fifteen plus one sixteen so यहाँ पे भी वन सिक्सटी वन ही आ रहा है वन सिक्सटी एट ही आ रहा है तो यहाँ पे इक्वल हो जाएगा राइट डी है थर्टीन फाइव जा सिक्सटी फाइव डिनोमिनेटर जब सेम रहता है तो हम ऊपर ही देख लेते हैं। डिनोमिनेटर सेम है तो सिंपल सा यही होगा बड़ा राइट ई में फोकस करो thirteen into minus one thirty sorry thirty है थर्टीन नहीं thirty into minus one minus thirty six five से थर्टी माइनस थर्टी तो ये बराबर है दोनों माइनस माइनस है। F eight into minus one minus eight nine into minus one minus nine so obviously बात है माइनस एट बड़ा होगा तो एफ़ एफ़ का क्या हो जाएगा यहाँ पे? इस तरह एलिगेटर का माउथ हो जाएगा। अब आता है क्वेश्चन नंबर थ्री जिसमें अरेंज करना है। अब अरेंज करने वाले में एलसीएम लेना पड़ेगा। अब आता है मेन टास्क आपको करने का, लिखने वाला। क्वेश्चन नंबर ए थ्री का। Two by three four by five three by seven हमें क्या करना है? एलसीएम लेना है। LCM of three five seven अब थ्री फाइव सेवन का एलसीएम क्या हो जाएगा? थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन सेवन जा one hundred five one hundred five is the number जो कि इन तीनों नंबर से डिविजिबल होगा। ठीक है? अब एक एक करके सॉल्व करते हैं। Two by three equals to one zero five लिखो डिनोमिनेटर में। अब थ्री से अगर डिवाइड करोगे वन ज़ीरो फाइव को तो थ्री थ्री ज़ा नाइन थ्री फाइव से फिफ्टीन तो थर्टी फाइव का मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तब आएगा वन ज़ीरो फाइव ऊपर भी थर्टी फाइव का करो सेवेंटी हो गया राइट इसी तरीके से बी का फोर बाई फाइव का करते हैं। फोर बाई फाइव का वन ज़ीरो फाइव लाने के लिए क्या करेंगे? फिफ्टीन में किसका मल्टीप्लाई करेंगे? फाइव टू ज़ा टेन ट्वेंटी वन का। ऊपर भी ट्वेंटी वन फोर वन जा फोर फोर टू ज़ा एट एटी फोर आ गया। सी का करते हैं थ्री बाई सेवन अब थ्री बाई सेवन वाले में किसका मल्टीप्लाई करेंगे हम? थर्टी वन ज़ीरो फाइव लाने के लिए फिफ्टीन फिफ्टीन सेवन जा वन ज़ीरो फाइव ऊपर भी फिफ्टीन फिफ्टीन थ्री जा फोर्टी फाइव अब नोटिस करो, सबका डिनोमिनेटर सेम हो गया। कौन सा बड़ा है सबसे? असेंडिंग ऑर्डर क्या होता है? सब छोटे से शुरू करना है तो छोटा सर्च करना है। सबसे छोटा ये four by five forty five by one zero five है तो इसका ये वाला फ्रैक्शन लिख लो। थ्री बाई सेवन ठीक है? उसके बाद seventy by one zero five है तो टू बाई थ्री लिखेंगे। उसके बाद सबसे बिगर कौन है ये? तो फोर बाई फाइव है ना आसान? बस मैंने एलसीएम लिया। अब आपको तरीका करने में थोड़ा टाइम दिखा लग रहा होगा, लेकिन आसान है, बस एलसीएम लेके डिनोमिनेटर सेम करना है, उसके बाद अरेंज कर देना है। क्वेश्चन नंबर बी करते हैं यहाँ पे। माइनस टू बाई फाइव अब मेरे साथ साथ आप भी करो सो that आपको आसानी हो। Minus one by three so यहाँ पे एलसीएम लो। एलसीएम क्या हो जाएगा? दिमाग में करो फाइव सेवन जा thirty five thirty five into three देखो, तीनों नंबर सेम है यहाँ पे, इसका मतलब इसका भी एलसीएम क्या हो जाएगा? LCM of five seven and three is one zero five अब देखो वन ज़ीरो फाइव एलसीएम हो गया तो बस minus two by five equals to one zero five लेके आना है। फाइव इंटू ट्वेंटी वन ऊपर भी ट्वेंटी वन तो माइनस एक ट्वेंटी वन टू से कितना होता है? फोर्टी टू ठीक है? टू हंड्रेड टू टू ज़ा फोर माइनस फोर्टी टू तो ये हो गया माइनस फोर बाई सेवन का करना है। सो अगेन वन ज़ीरो फाइव लिखो सेवन इंटू फिफ्टीन ऊपर भी फिफ्टीन माइनस सिक्सटी थर्ड है one by minus one by three तो यहाँ पे वन ज़ीरो फाइव में किसका मल्टीप्लाई करोगे? थर्टी नाइन का। ठीक है, तभी तो आएगा। थर्टी नाइन का करना है, किसका करना है? थ्री थ्री ज़ा नाइन थ्री फाइव ज़ा सॉरी थर्टी फाइव का करना है। सो ऊपर भी thirty five minus thirty five हो गया। अब देखो सबसे छोटा नंबर क्या है? यही है सबसे छोटा नंबर तो माइनस वन बाई थ्री ठीक है? उसके बाद क्या है? ये है। सो माइनस में है ना ये नंबर ये तीनों ही माइनस में है। तो देखो, गलत लिख दिया मैंने। माइनस में जितना बड़ा नंबर है तो उतना छोटा है तो सबसे छोटा तो यही है माइनस फोर बाई सेवन। उसके बाद सबसे छोटा ये तो माइनस टू बाई फाइव उसके बाद है minus one by three. So देखा मिस्टेक हो रही थी बट मैंने <laughs> ध्यान दिया right so now question number C करते हैं। सी में क्या है यहाँ पे? थ्री बाई सेवन वन और माइनस टू है। सो, यहाँ पे देख सकते हैं थ्री बाई सेवन फ्रैक्शन में है ये दोनों होल नंबर है ये माइनस में है। सो असेंडिंग ऑर्डर में क्या होता है? सबसे छोटे नंबर से शुरू करते हैं तो सबसे छोटा नंबर यहाँ पे क्या हो सकता है? Three by seven minus two या फिर वन वन तो देखो सबसे बिगर होगा और माइनस टू और थ्री बाई सेवन ठीक है? सो, इसमें भी क्या करते हैं हम एलसीएम ही ले लेते हैं क्योंकि ऐसे तो समझ नहीं आएगा माइनस टू और थ्री बाई सेवन में। सेव देखो इनके नीचे कुछ भी नहीं तो हम अपने से वन लिख देंगे। इन तीनों का एलसीएम सेवन ही हो जाएगा। सो हम क्या करते हैं three by seven equals to seven तो सेवन इंटू वन करोगे ऊपर भी वन तो थ्री बाई सेवन हो गया। इसी तरीके से वन बाई वन का अगर हमें सेवन लाना है नीचे तो सेवन का मल्टीप्लाई करना पड़ेगा ऊपर भी सेवन का तो यहाँ पे सेवन बाई सेवन हो गया। माइनस टू बाई वन का इक्वल्स टू नीचे सेवन ले आना है तो सेवन का करना पड़ेगा ऊपर माइनस ऊपर भी सेवन का करना पड़ेगा not minus seven seven to ज़ा fourteen so minus fourteen by seven. अब आसान हो गया क्योंकि डिनोमिनेटर सेम हो गया तो हम सबसे छोटा ढूंढ सकते हैं। सबसे छोटा नंबर तो यही होगा क्योंकि सबसे बड़ा है ये और माइनस में है तो यहाँ पे लिखेंगे माइनस टू राइट सबसे छोटा ये हो गया माइनस टू। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं ये सेवन बाई सेवन हो गया। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं थ्री छोटा है सेवन से तो यहाँ पे हम लिख देंगे थ्री बाई सेवन और ये सबसे बड़ा हो जाएगा one by one. So three by seven लिख के, हाँ ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, लाइट कट गई है, अभी मैनेज कर लूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन को लाइट आने से शुरू करते हैं, राइट शायद दिख रहा होगा आपको।